दोस्तों, ये वीडियो भारतीय अर्थव्यवस्था और विश्व की जो अर्थव्यवस्था की जो बुनियादी बातें हैं उन पे कैसे सवाल पूछे जाते हैं उसको लेकर के एक समग्र ये वीडियो बनाने की मैंने कोशिश की है। सबसे पहले भारत की अर्थव्यवस्था के लिए आप अर्थव्यवस्था की जो मूल शब्दावली है वो आपको पता होना चाहिए। राजकोषीय घाटा क्या है, मुद्रास्फीति क्या है, इन्फ्लेशन क्या है, राजस्व घाटा क्या है, राजकोषीय घाटा क्या है, मुद्रा मौद्रिक घाटा क्या है, इसके अलावा बैंक दर क्या है, रेपो दर क्या है, रिवर्स रेपो दर क्या है, मुद्रा का अवमूल्यन क्या है। तो अर्थव्यवस्था से संबंधित जो मूल शब्दावली है, प्रतियोगिता दर्पण का जो अर्थव्यवस्था का विशेषांक है उसमें प्रारंभ के अंदर कम से कम 200-300 परिभाषाएं दे रखी है, उनको आप देखो और समझो। वो ना केवल प्रारंभिक परीक्षा में काम आएगी और मुख्य परीक्षा में भी बहुत यूजफुल है, इंटरव्यू में भी आपके लिए बहुत यूजफुल है। तो सबसे पहले अर्थव्यवस्था की जो शब्दावली है उनसे आप परिचित हो जाओ ताकि अवधारणा को समझने में आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहे। दूसरी बात आप ये करो, भारत सरकार के द्वारा और राज्य सरकार यानी कि जहाँ के आप रहने वाले हो, अगर स्टेट एग्जाम में बैठ रहे हो तो राज्य सरकार के द्वारा चलाई जा रही जो फ्लैगशिप योजनाएं हैं उनके बारे में आपको पता होना चाहिए। योजना का शुभारंभ क्या किया गया, इसमें वित्त का एलोकेशन केंद्र और राज्य की भागीदारी क्या है, क्या है, कौन प्रथम आया इसके अंदर। तो इस तरीके की जो आपको जानकारी है भारत सरकार के द्वारा चलाई जा रही विभिन्न जो आर्थिक विकास योजनाएं, कृषि विकास योजनाएं, सेवा क्षेत्र की योजनाएं, औद्योगिकों के लिए चलाई जा रही विभिन्न जो योजनाएं हैं उनकी बहुत अच्छे तरीके से पकड़ होनी चाहिए। इसके अलावा जो नवीनतम जो बजट है उसके प्रमुख प्रावधान आपको पता होना चाहिए। और आर्थिक सर्वे बहुत ही उपयोगी है। आर्थिक सर्वे एक रामबाण औषधि है। आर्थिक सर्वे में सारे तथ्य आपके रटने के नहीं हैं, लेकिन जो प्रमुख फैक्ट है कि साहब एक रुपया आता है तो कहाँ से आता है और एक रुपया जाता है तो कहाँ से जाता है, ये आपको पता होनी चाहिए। करों के अंदर आयकर का क्या योगदान है, किन करों का क्या योगदान, एक मोटा मोटी फिगर आपके माइंड के अंदर होने चाहिए। इसके अलावा सरकार के द्वारा शिक्षा पे, रक्षा पे जो खर्च हो रहा है उसका एक फिगर आपको आना चाहिए। आठ दस तरीके के जो फिगर, जो बहुत ही महत्वपूर्ण फिगर है, वो आपको आने चाहिए। प्रीलिम्स में भी पूछे जा सकते हैं और साक्षात्कार में भी जब आप अपनी बात कहते हो, है ना, तो विद तर्क कह, कहते हैं, उससे आपकी बात की जो ग्रेविटी है वो बढ़ जाती है। एक बात कहते हैं नॉर्मल वे में और एक कहते हैं तर्क और तथ्य के साथ में, तो मुख्य परीक्षा में भी उसका महत्व बढ़ जाता है और साक्षात्कार के अंदर भी महत्व बढ़ जाता है। और प्रारंभिक परीक्षा के अंदर बहुत सारे तथ्यों में से एक तथ्य ये जोड़ दिया जाता है, जैसे मान लो ब्याज पे कोई सवाल पूछा तो उसमें दे दिया है कि ब्याज का योगदान इतना प्रतिशत है, तो या तो वो तथ्य सही दे दिया जाएगा या गलत दे दिया जाएगा। तो उस दौरान भी ये जो फैक्ट है आपके लिए बहुत ही यूजफुल होते हैं। तो भारत सरकार का जो आर्थिक सर्वे है उसमें प्रमुख जो बातें हैं वो आपको पता होनी चाहिए।
इसके अलावा अर्थव्यवस्था की जब बात करते हैं तो अर्थव्यवस्था के तीन ही पॉइंट है, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक। तो कृषि, उद्योग और सेवा क्षेत्र, सेवा क्षेत्रों में जीएसटी और बहुत सारे सुधार हैं और अनऑर्गेनाइज इंडस्ट्री के लिए, असंगठित क्षेत्रों के लिए, सर्विस इंडस्ट्री के लिए सरकार क्या क्या योजनाएं चला रही है, कौन कौन सी स्कीम लेके आ रही, कृषि के लिए क्या कर रही है, उद्योग के लिए क्या कर रही है। बिल्कुल कृषि और जो उद्योग है वो बहुत ही कोर पॉइंट है। इसके अलावा आपके दिलो दिमाग में ये बात रहनी चाहिए कि अभी तक जितनी भी पंचवर्षीय योजनाएं लागू की गई उसमें किस में कृषि पे जोर दिया गया, कृषि में किस में उद्योग पे जोर दिया गया, किस में आत्मनिर्भरता पे जोर दिया गया, किस में गरीबी हटाओ पे जोर दिया गया, उनकी जो कोर पॉइंट है बिल्कुल वो आपको पता होना चाहिए कि क्या सरकार ने अभी तक उस पर किया है। इसके अलावा नियोजन के इतने साल हो गए, उन नियोजन के सालों में हमने क्या पाया है, किन किन इंस्टीट्यूट की स्थापना की है भारत सरकार के द्वारा, कृषि, उद्योग, व्यापार, संचार, स्पेस, कहाँ कहाँ क्या क्या आर्थिक आधारों पे हमने जो प्रगति की है, उन प्रगति का एक लेखा जोखा आपके दिमाग के अंदर होना चाहिए। इसके अलावा अर्थव्यवस्था में सुधार के लिए समय समय पर प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष करों को लेकर के बहुत सारी कमेटियों का गठन किया गया है और मौद्रिक सुधार के लिए, राजस्व सुधार के लिए बहुत सी कमेटियों, कुटीर उद्योग धंधों के लिए, रेलवे के आधुनिकीकरण के लिए बहुत सारी कमेटियों का गठन किया गया है। तो उन कमेटियों के बारे में, शेयर बाजार से संबंधित उन कमेटियों के बारे में आपको पता होना चाहिए। और जो बैंकिंग जो शब्दावली है उनके बारे में बहुत अच्छे तरीके से पता होना चाहिए। बैंकों की स्थापना कब की गई, पुराना बैंक कौन सा है, नेशनलाइज बैंक कौन सा है, ग्रामीण बैंक क्या होते हैं, क्षेत्रीय बैंक क्या होते हैं, भूमि विकास बैंक क्या होते हैं, बैंकों की प्रकृति क्या है, किस तरीके की, किस तरीके के लोन है, किस तरीके की फंडिंग है, इस तरीके की जो मूलभूत बातें हैं वो आपको अर्थव्यवस्था के अंदर पता होना चाहिए। इसके अलावा अर्थव्यवस्था के अंतर्गत नवीन जो सूचकांक आ रहे हैं उनके बारे में पता होना चाहिए कि वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक में भारत की क्या स्थिति है, प्रदूषण सूचकांक में भारत की क्या स्थिति है, लेटेस्ट के अंदर कोई सर्वे आया अर्थव्यवस्था को लेकर के, मान लो कि साहब किसी ने कह दिया विकास दर पाँच प्रतिशत रहेगी, किसी ने कहा आठ प्रतिशत रहेगी, जो प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं हैं उनके बारे में पता होना चाहिए। विकास दर को लेकर के समय समय पर जो एक्सपर्ट जो लोग हैं उनके बारे में पता होना चाहिए। इसके अलावा भारत के प्रमुख जो अर्थशास्त्री है उनके बारे में पता होना चाहिए कि प्रमुख अर्थशास्त्री भारत के कौन-कौन हैं। तो अर्थव्यवस्था के लिए आप दत्ता सुंदरम किताब पढ़ सकते हैं, बहुत ही अच्छी किताब है। और लक्ष्मीनारायण नाथूराम का की किताब वो भी बहुत अच्छी है। मैंने जैसे पहले बताया प्रतियोगिता दर्पण बहुत अच्छी पुस्तक है। और अर्थव्यवस्था के लिए जो एनसीईआरटी के द्वारा प्रकाशित पुस्तक है, विषय को समझने के लिए प्रारंभिक तौर पे एनसीईआरटी बहुत ही काम की चीज़ है और आपको पढ़नी चाहिए। इसके अलावा अगर आर्थिक कोई अखबार पढ़ सको तो बहुत ही बढ़िया। अगर आप संघ लोक सेवा आयोग की या राज्य लोक सेवा आयोग की तैयारी कर रहे हैं और कोई आर्थिक अखबार या उन आर्थिक अखबार का कोई शॉर्ट रूप, दिल्ली में बहुत से ऐसे प्रकाशक हैं जो आर्थिक जो समाचार पत्र हैं उनकी जो प्रमुख खबरें हैं उनको तीन पेज में या चार पेज के अंदर सोर्ट करके निकालते हैं, या आर्थिक सर्वे उसको सोर्ट कर देते हैं। भारत सरकार का जो भारत है उसको शॉर्ट रूप में टीनी साइज के अंदर बहुत से पब्लिशर हैं वो छापते हैं, तथ्य रूप के अंदर दे देते हैं, बहुत ही यूजफुल है। तो कहने का मतलब है भारत की अर्थव्यवस्था के अंदर आंकड़े अपडेट होने चाहिए और सूचना आपके पास में अपडेट होनी चाहिए। भारत सरकार के द्वारा लेटेस्ट योजनाएं चलाई जा रही है उनके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा बताइए, और आप बताइए किस टॉपिक पे आप वीडियो सुनना चाहते हैं। चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।